नमस्कार, SUPER KITCHEN में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज होली है। होली की आप सबको हार्दिक शुभकामनाएँ हैं। और होली है तो गुजिया तो ज़रूर बननी चाहिए। तो चलिए हम गुजिया बनाते हैं। ये देखिए, मैंने डेढ़ कटोरी मैदा लिया है। अच्छे से मैंने छान भी लिया है। इसको बड़ी सी थाली में हम निकाल लेंगे। ये वज़न में 300 ग्राम है। ये देखिए, अब इसी में डाल देंगे घी। मैंने डालडा घी लिया है मेल्ट करके। अगर आप रिफाइंड लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। और मोइन इतना हमको लगाना है कि जितना मुट्ठी बनने लगे। इस तरह से हम मसलते जाएंगे। ये देखिए, मुट्ठी बनने लगा है। बस हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए बहुत ही मीडियम डो हम तैयार करेंगे। ये देखिए, इस तरह से ये तैयार हो गया है। अब इसे कोई भी गीले कपड़े से इसको हम ढक देंगे 15 से 20 मिनट के लिए। अब ये ड्राई फ्रूट तैयार कर लेते हैं। ये
ये ड्राई कोकोनट है।
इसको हम इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे। इस तरह से बहुत आसानी से ये हो जाता है। ये देखिए, हो गया है। आप अपने हिसाब से कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकती हैं। और ये मावा है, मैंने 200 ग्राम मावा लिया है। इसको अच्छे से मसल लिया है और इसी में हम चीनी डाल देंगे। चीनी इतना डाल देंगे जितना आपको मीठा खाना हो। ये देखिए, थोड़ा सा मैंने और डाल दिया है, हल्का सा कम लग रहा था। और इसी में हम अब ड्राई फ्रूट को भी डाल देंगे। और इसी समय आप चाहे तो आप इलायची पाउडर भी डाल सकती हैं। और इसको अच्छे से मिला लेंगे। बस हमारा फिलिंग तैयार हो गया है। अब चलिए हम बनाते हैं। कि मैंने लिया है 2 चम्मच मैदा। इसको हम स्लेरी बनाएंगे। ये देखिए, इस तरह से बिल्कुल पतला स्लेरी तैयार कर लेंगे। अब हम आटा देख लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से हम लोई तोड़ लेंगे पहले। अब इसको हल्का सा मसल के इसके हम लोइयाँ तोड़ लेंगे। जिस तरह से मैंने इसमें डो तैयार किया है और फिलिंग तैयार किया है, उसी तरह हम लौंग लता भी इसी तरह से बनाते हैं। मैं इसी में बनाने वाली थी, लेकिन वीडियो लंबी हो जाती, इसलिए मैंने सोचा कि उसकी वीडियो मैं अलग से डालूँगी। इस तरह से हम फट पहले तो हम गुजिया बना लेते हैं और फिर लौंग लता हम दूसरी वीडियो बनाएंगे। ये देखिए, इस तरह से बेलते जाएंगे। ये देखिए, बड़ी सी रोटी मैंने बना लिया है। अब कोई भी गिलास या कटोरी से इस तरह से काट लीजिए। बहुत अभी पतला नहीं है, थोड़ा सा भी मोटा ही मोटा मैंने बनाया है, क्योंकि बाद में अभी हमको और बेलना पड़ेगा, क्योंकि बहुत साइज में बहुत छोटी है। इस तरह से देखिए, इस तरह सबको अलग कर लेंगे और फिर इसके बाद इसको हम बड़ी करेंगे। आटा इस तरह से होना चाहिए कि कोई भी अलग से आटा लगाने की ज़रूरत ना पड़े। इस तरह से आप बढ़ा लीजिए इसको, बिल्कुल पतले ही होना चाहिए। ये देखिए, सारी इस तरह से पूड़ियाँ बना लेंगे। और ये देखिए, कितना फटाफट से हमारी गुजिया तैयार हो जाती है।
अब इसको हम पहले फिलिंग डाल देते हैं, फिर इसके साइड में जो मैंने स्लेरी बनाया है इसको लगाएंगे। जितना भी आपको ज़रूरत हो उस तरह से भर लीजिए, बहुत ज़्यादा भरेंगे तो ये फट जाएगा, इसलिए अपने हिसाब से आप भर लीजिएगा। और ये साइड साइड में इस तरह से लगा कर बस इसको इस तरह से चिपका दीजिए। है ना कितना आसान। अब इसी तरह से हम दूसरा भी बना लेते हैं। इस तरह से कोई एक या दो चम्मच डाल दीजिए और फिर साइड में इस तरह से स्लेरी लगा दीजिए। और फिर इसी में कोई भी डिज़ाइन डाल दीजिए। अगर आपके पास कोई भी सांचा है तो आप उसे बना लीजिए। मैं इसे बना रही हूँ, ये मेरी सासू माँ का दिया हुआ गिफ्ट है। इस तरह से हम चला देंगे तो बहुत बढ़िया सा डिज़ाइन बन जाती है। इस तरह से चलाने के बाद और ये साइड साइड का इस तरह से निकाल दीजिए। ये देखिए कितना बढ़िया से डिज़ाइन बन गई है। अब इसको हम हल्का सा गीले कपड़े के नीचे इसको रखेंगे, क्योंकि ये जब सूख जाता है तो तलते समय ये फट जाते हैं, इसलिए हल्का सा गीले कपड़े में हमको रखना है। ये देखिए सारा गुजिया मैंने बना लिया है। बस इसको हम फ्राई कर लेते हैं। बच्चों को गुजिया बहुत पसंद आती है, इसलिए इसको बनाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो होली का मज़ा ही नहीं आता है। अब इस तरह से मीडियम फ्लेम में इसको डाल देंगे, बहुत ज़्यादा तेज़ घी नहीं करेंगे। इस तरह से चलाते हुए बस गोल्डन ब्राउन हमको करना है। ये देखिए बस तीन से चार मिनट में ये हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाता है। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है। इसको आप निकाल दीजिए फटाफट से। ये देखिए हमारी गुजिया तैयार है और होली का मज़ा आ जाएगा गुजिया से। ये देखिए कितनी करारी हमारी गुजिया तैयार हुई है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको कैसा लगा। Thank you.